Question है कि आपको ये wire given है इस wire में आपको B की value बतानी है कहाँ पर O point पर इससे पहले मैं ये question solve करूँ एक shortcut note करें या समझ लें अगर आपको कोई wire given है straight I current इसमें जा रहा है और अगर मैं आपको ये कहूँ कि B की value निकालो एक ऐसे point पर जो wire के axis पर लाई कर रही है वाइर के axis पर लाई करेगा वहाँ पर B exist निकरेगा जीरो होगा वाइर अपने perpendicular distance दूर आसपास भी तो generate कर सकती है अपने axis पर B generate निकरती कि axis पर point होने पर angle भी बनते 5 1 5 2 0 होते है जिस वजह साइन 0 साइन 0 0 होता है B 0 रहेगा ये भूलना नहीं आपने तो अब अपने question को solve करते हैं मेरे इस question के अंदर ये wires है इन wires की वजह से मेरे को O point पर क्या निकालना है B की value निकालनी है net आप अपने इस figure को तीन हिस्सों में बांट लें तोड लें पहली ये wire है straight है फिर ये आरक है फिर ये straight है और अप अगर ये पहली wire number 1 straight की बात करें ये o point इसके axis पे लाई करते है तो इस wire का यहाँ पे contribution क्या होगा? 0 इसको छोड़ दें फिर ऐसी wire number 3 की बात करें थ्री नंबर वायर के axis पे ओ पॉइंट लाए करते हैं तो इसका contribution भी क्या होगा? 0, छोड़ दें. क्या बचा? semi-circle. semi-circle का formula लगा लें, d is mu-naught by 4pi, pi i by r, semi-circle का formula, और direction क्या होगी? क्योंकि curve है, तो 4 finger current के साथ गुमाएं, d कैसे आएगा? inside. तो answer क्या है, net inside. यह answer है. उनका contribution 0 हो गया, इसका semi-circle का formula लगा के, answer inside. put out इसमे? method समझ में आ रहा है कि क्या rule लगेगा इसमे? फिर लगा के देखो, इसमें लगाओ. आपको center पे निकालना है, b की value center पे क्या होगी? c पे? आप बस मुझे यह बताओ कि, इस wire का contribution c पे क्या होगा? 0. क्योंकि c point इसके axis पे लाई करता है. इस wire का contribution भी c point पे क्या होगा? 0. क्योंकि axis पे लाई करता है, यह point छोड़ दे. क्या बचा? semi-circle. semi-circle में b का formula mu-naught by 4pi, pi into i divided by r हो जाएगा. direction बता दे. चेक करें. 4 finger, 4 finger को current के साथ घुमाएं. तो thumb कैसे आएगा? inside. तो answer कैसे आएगा? inside को cross से represent किया जा सकता है. क्या step clear है यहाँ तक? कैसे सोचना है इसमें? ठीक. तो इसके अंदर यह तो same question जो उपर किया. इसे करें. इसे करें. इसमें एक long, infinite, straight wire है. और साथ में एक circle भी है. इस पूरे question को दो हिस्से में तोड़ लें. यह wire number 1 है. और यह wire number 2 है. wire number 1 यह long wire है. infinite wire है. आपको B कहाँ पे निकालना है? point. O पे निकालना है. अब मुझे यह बताएं कि O point से इसकी दूरी कितनी है? इसमें मान लो R. और current कितना जा रहा है इसमें? I. I. तो I current जा रहा है और distance कितने है? R. तो B की value इस wire की वज़े से, infinite wire की वज़े से formula देखो, check करें. last time किया था. mu naught by 4 by 2 I divided by R. तो wire number 1 के लिए infinite wire का result यूज़ कर दिया. क्या यह step यहां तक clear है? circle है, तो circle के लिए formula क्या use किया था? mu naught by 4 pi, 2 pi I divided by R. क्या step के लिए रहा है यहां था? straight wire के लिए B का formula आ गया, circle के लिए B का formula आ गया, put out इसमें. ठीक, direction बोलें अब साथ-साथ. straight wire बोलें. straight wire, o point पर B की direction कहा लगाएगा? in की out, outside लगाएगा, check करें. straight wire है, thumb current के साथ यह रहा. thumb current के साथ, तो B कैसे आएगा? outside. thumb current के साथ, B कैसे आएगा? outside. तो इसके bracket में क्या लिए लिए देते हैं? outside. यह B1 vector आ गया. क्यांकि magnitude के साथ direction भी आ गया. next, circle देखें. circle की वज़े से B की direction बोलें. कैसी? outside. कैसे? चार finger current के साथ. तो चार finger current के साथ. तो कैसे आएगा? outside. outside यह देखो. तो यहाँ पर भी क्या आएगा? outside. अब B1 भी outside है, 2 भी outside है. तो net B की value क्या आएगी? net B की value में mu0 by 4 pi, I divided by R, 2 plus 2 pi, common निकल गया. और net direction क्या mention करने पड़ेगी? outside यह cross, sorry, dot. एगी बात है. outside को कैसे represent करते हैं? by dot. answer. ऐसे objective के अंदर यह options, ऐसे given होती है options. तो common निकाल के दिया होता है, और साथ में आपको dot या cross साथ में mentioned होता है. method समझ में आ रहा है कि क्या इसमें rule लगेगा इसमें? दो B अगर same direction में हैं तो तोनों add हो जाएंगे और add होने के बाद net answer आजाएगा. without इसमें? clear है यहां तर? next O point next point next point है O अब B कहां पे निकालना है? O point पे यह जो wire है यह चार हिस्सों में तोड़ लो यह wire number 1 है यह 2 है यह 3 है और यह 4 है तो wire number जो 4 है क्योंकि हमने B कहां पे निकालना है? O पे तो wire number 4 के line के axis के उपर O point लाई करता है तो इसका contribution क्या होगा? 0 तो कम से कम wire number 4 को तो छोड़ी दो इसका contribution लेना ही नहीं wire number 2 के उपर भी यह O point लाई करता है तो इसका contribution भी क्या होगा? 0 तो यह क्या है 0 यह क्या है 0 बची 2 wires wire number 1 का radius कितना है? A और arc ने angle कितना subtend किया? alpha तो arc का formula होता क्या है? mu not by 4 pi alpha into i divided by a theta i by a तो alpha i by a तो formula आगया B का पले value लिखेंगे direction बाद में देखते हैं ऐसी wire number जो next wire है यानि कि wire number 3 wire number 3 ने भी angle क्या subtend किया alpha और wire number 3 का radius कितना है? B तो formula arc का लगाए mu not by 4 pi alpha i divided by radius क्या हो गया इसमें? B एक का radius A, एक का radius B ठीक हो गया यहां तक? B1, B2 की values आगए ही, right? direction mention करते हैं wire number 1 में arc है तो 4 finger arc के साथ तो B कैसे आएगा? out out तो इसके पीछे क्या आएगा? out outside है? इस wire के लिए बोलो in कैसे? 4 finger current के साथ तो B कैसे आएगा? in तो यहां पर क्या आएगा? inside अब एक B outside produce कर रहा है और एक B inside कर रहा है तो दोनों B आपस में क्या होंगे? minus outside, inside, minus बोलो बड़ा कौन, छोटा कौन? B1 बड़ा कि B3 बड़ा? B1 कैसे बड़ा? क्योंकि radius छोटा है उसका A छोटा है और B बड़ा है तो यह बड़ा है तो net जो value आएगी B की will be equal to B1 minus B3 that is mu0 by 4 pi alpha I 1 by A 1 by B क्योंकि यह बड़ा है तो net direction भी कैसे आएगी? outside तो क्या यह पॉइंट यहां तक क्लियर है? net direction outside good out इसमें ठीक समझ में आ रहे हैं यहां तक तो कैसे लिखने आएगी answers clear है? most probably यह question objectives यह आते हैं subjective कम आते हैं objective में ऐसी option आपको कि बन होती है ठीक यहां तक next इस वायर के तीन हिस्से कर ले पहला हिस्सा straight है दूसरा हिस्सा भी straight है और तीसरा यह आर्क है और इसके center पे आपको क्या निकालना है? दी निकालना है यह pi by 2 लेकिन हमें तो यह angle चाहिए इस आर्क ने center पे angle कितना बनाया? 3 3 pi by 2 तो वायर नंबर 1 के axis पे o point लाए करता है तो इसका contribution 0 वायर नंबर 3 के axis पे o point लाए करता है इसका contribution भी 0 सही है इस आर्क का contribution क्या होगा? mu0 by 4 pi theta is 3 pi by 2 into i divided by radius r theta i by r तो क्या यह step clear है? तो b का contribution mu0 by 4 pi theta i by r direction बोले in की out चार finger ले चार fingers को current के साथ गुमाएं तो b कैसे आएगा? in तो answer क्या आएगा? inside inside का मतलब cross ऐसे answer की बनोगा cross in तो मैं लिख रहा हूँ वैसे books cross लेखती है क्या यह step clear है यहाँ तक? समझ में आ रहा है कि क्या logic है इन में? ठीक है? next step यह question है क्या है देखो इस question को solve करने से पहले आपको एक काम करना है इस question को solve करने से पहले इस question को देखना है इसका answer क्या होगा इसका अगर आपके पास एक straight wire है एक तरफ से infinite है और एक तरफ से finite है यहां पर खतम होती है wire बस और आपको भी कहा निकालना है यहाँ निकालना है ओ पॉइंट पर अगर यह वायर थोड़ी और लंबी होती ऐसे तो मैं एंगल एल्फा वान लेता एल्फा टू लेता ऐसे और मेरा अंसर आता साइन एल्फा वान तो साइन एल्फा टू जैसे हम लास्ट टेम किया था इस पॉयर यही पर कि खतम है तो यह एंगल क्या बने वाले है जी मैं आपके इस वायर के आणिंग होई गई दिटी अए ओ अणल बनेगा नियु और इस्तिरफ किता बनेगा नइटी इंफिनएट की वजए सिंट क्या बनने वाल है यहाँ पे नाइंटी और यहां पर क्या बनने वाले बनेगा ही नहीं तो एक एंगल क्या बनेगा जीरो और एक बनेगा 90 को डाउट इसमें तो साइन फाई के अंदर एक एंगल जीरो एक एंगल 90 का कॉंसेप्ट समझ में आ रहे है अब उस को सॉल करो तो इसको कुछ हिस्सों में ब्रेक कर लो ये पहली वायर है वायर नमबर वन ये वायर नमबर टू ये वायर नमबर थ्री करन डिवाइड हो रहे है ये वायर नमबर फूर इसका रेडियस गिवन नहीं है तो चलो कोई बात नहीं इसका रेडियस आर एजूम कर लेते हैं इसक 0 by 4 pi यह wire number 1 है यहां से infinity से आती हुई आती हुई यहां तका रही है और आपको भी यहां पर निकालने है सेम यही बला case है जो भी बताया मैंने तो एक angle इस wire के end के साथ बनेगा 0 और एक क्या बनेगा 90 तो mu 0 by 4 pi current 5 है divided by r sin of 0 हो जाएगा और sin of 90 हो जाएगा क्या B1 का formula clear है direction बाद में देखते हैं पहले B1 की value लिख लिखते हैं क्या यह point clear है यहां तक B1 की value clear है यहां पर quit out इसमें next है B2 अब यह 5 ampere का current divide हो जाएगा 5 by 2 और 5 by 2 में हना आदा आदा 5 by 2 5 by 2 और फिर 5 ampere तो अब semi circle है wire number 2 semi circle है semi circle का formula क्या बनेगा mu 0 by 4 pi semi circle का current कितना है 5 by 2 divided by semi circle है sorry तो pi लिना पड़ेगा तो mu 0 by 4 pi pi into current 5 by 2 divided by radius r क्या step clear है semi circle में theta के जिका pi आजाएगा तो theta i by r यह भी clear है दूसरे semi circle का current भी 5 by 2 है radius इसका भी r है तो B3 का formula पर exactly same आएगा mu 0 by 4 pi pi into 5 by 2 pi into 5 divided by 2 divided by radius r क्या यह step clear है यहां था तो straight wire आ गया दो semi circle आ गए और फिर से चौती wire straight wire आ गई straight wire mu 0 by 4 pi i divided by r बताओ यह रहा तो यह wire यहां से start हो रही है infinite तक जारी है तो जहां से start हो रही है तो एक angle क्या लिना पड़ेगा 0 और एक infinity के लिए angle क्या लिना पड़ेगा 90 तो B1, B2, B3, B4 clear है यहां तक ठीक समझ में आ रहा है यहां तक B1, B2, B3, B4 clear है without इसमें ठीक है चलो direction देखते हैं बताओ wire number 1 पे आ जाओ यह रही wire number 1 wire number 1 इस O point पर B की direction बोलो क्या लगाएगी wire number 1 O point पर direction कैसे लगाएगी inside क्या outside चेक करें thumb straight wire के साथ है अगर कोई point उपर होता अगर होता तो in हो जाता लेकिन point तो नीचे है तो यह outside हो जाएगा अगर यह थोड़ा confusion create करता है आपको नहीं समझ जाता कोई बात नहीं आप अपनी wire को बाहर निकाल लें यह 5 wire है semi circle इसकी वज़े से बी की direction क्या होगी outside क्योंकि यह चार finger ऐसे घूमी तो बी कैसे हुआ outside और इसकी वज़े से कैसे होगा inside तो यह चार finger ऐसे घूमेंगी तो बी कैसे होगा inside अब यह out है और उत्ना ही magnitude इसका इन है अब मुझे पता है जो मैं एड करूंगा तो आउटसाइड और इंसाइड का मैंगनेटिक फिल्ड आपस में क्या हो जाएगा तो यह तो छोड़ी तो कि प्रफित तो यहां पर भी क्या लेना पड़ेगा आयॉट्साइड है यहांपर भी क्या लेना पड़ेगा आउटसाइड है कि मतसमद तक क्या कर देना है चाल क्लियर stiffas में चर्प है की या लॉजिक लगेगा इसमें और कैसे इन questions के answer देने है wire को divide करना जरूरी है पहले magnitude लिखना जरूरी है हर के बीछे direction लिखने ही जरूरी है उसके बाद answer आएगा कोई doubt इसमें ठीक है नतक ख्लिर है next next question के अंदर यह आपके सामने यह देखो यह एक arc है यह एक arc है यह straight के straight है यह straight line के axis पे o point लाए करते है आपको magnetic field ओ पे निकालना है तो o point इसके axis पे लाए करते है तो contribution 0 छोड़ दो यह छोड़ दो two number wire के भी axis पे o point लाए करते है तो इसका contribution भी 0 छोड़ दो बचा यह तो arc बच रहे अब इसके अंदर यह arc है इस arc अगर यह angle alpha subtend कर रहा है तो यह कितना करेगा two pi minus alpha तो wire number one का contribution क्या हुआ mu not by four pi theta की जगा two pi minus alpha into current i divided by radius कितने है r1 इसका radius r1 है theta i by r formula clear है ac b2 b3 b3 का formula mu not by four pi angle की तद subtended है alpha into i current divided by r2 ठीक है यह तक direction भूलो इसकी first wire की inside चार finger current के साथ घुमाएं यह घुम रहे है तो thumb कैसे आएगा inside inside इधर घुमाएं इस wire में कैसे आएगा inside दोनो inside तो दोनो inside है यह भी inside है यह भी inside है तो जो net value आएगी वो b1 को b3 के साथ add कर देना और net answer कहाएंगा inside answer क्या step clear है यहां तक without इसमें सही है ठीक है समझ में आ रहा है next . ... ... ... झाल झाल तो next question है net magnetic field o point पे निकालने है अब o point इस question को दो हिस्तों में डिवाइड कर ले एक straight है और एक arc है यह अगर 90 है, pi by 2 है तो यह arc का angle क्या होगा 3 pi by 2 इस question के अंदर आपको यह straight wire है finite है, infinite नहीं है तो sin 5 fine 5 वाला formula लगेगा इसमे तो यह perpendicular distance यहां से कितना है a, जो कि given नहीं है आपको given क्या है इसमें सिरफ r तो आपको a खुद निकालना पड़ेगा paper में तो a perpendicular distance निकाल लेते हैं, यह आदा angle क्या होगा, 45 तो cos of 45 की value इस triangle में क्या हैगी a divided by r तो 1 by root 2 is equal to a divided by r, तो a की value क्या आएगी r by root 2 तो आपको a given नहीं होगा, आपको perpendicular distance बाइर का निकालना पड़ेगा, आपको 30 distance r given है, तो a आगे अब यह finite wire है finite wire का formula क्या होता है mu not by 4 pi current i divided by a, अब a को end में क्या put करने वाले हैं हम, r by root 2 into sin of 45 plus sin of 45 क्योंकि एक angle 5 आने है तो दूसरा angle phi 2 है, क्या step क्लिए रहा था? ठीक है next है b2 second wire जो की arc है, arc का angle क्या होगा, mu not by 4 pi theta, theta का है 3 pi by 2, i divided by radius r इसमें r आएगा, क्योंकि arc का radius कितना है, r लेकिन यहाँ पर क्या चाहिए था, perpendicular distance जो कि निकालना पड़ा, r से ठीक है, arc का radius तो r ही चल रहा है न, यह थोड़ी न है सही है direction बताओ straight wire की वज़े से o point पर b की direction कहा होगी thumb ले, thumb इस तरफ किया तो कैसे आएगी, inside तो इसकी जगा क्या आएगा, inside इस arc की वज़े से बोलो inside, 4 finger arc के साथ घुमेगी तो thumb तहाँ आएगा, inside तो यह भी कैसे आएगा, inside net, b की value क्या आएगी b1 ने, b2 में add करेंगे और net direction के आएगी, inside ही आएगी क्या इस step यहां तक clear है, good out इसमें समझ में आ रहे हैं यहां तक सही है, next step यह यह दो circular loops हैं और नहीं यह circular loop एक के अंदर एक हैं कैसे प्रपेंडिकुलर हैं एक मालो circular loop ऐसे है और एक circular loop ऐसे है एक अंदर एक है, तो यह horizontal loop है और एक vertical loop है चलो horizontal से start करते है horizontal loop में current ऐसे है, देख रहे हो, ऐसे है तो यह ऐसे, horizontal loop में current ऐसे है, इसके center पे, क्योंकि यह जो O point है, यह common point इनका center है दोनों का, center पे B का formula आपको आता है, ring के center पे, आप मुझे यह बताओ कि अगर current इसमें ऐसे घुमेगा, तो B की direction कहां होगी, अपवर्ट जोगी क्यों, चार finger को current के साथ घुमा दो, तो थम अगरे, ओ P point की वज़े से B कैसे है, उपर, mu not by 4 by 2 by i by r, पहला result clear है, तो horizontal loop यहाँ पर भी ऐसे लगाएगा, उपर लगाएगा, वर्टिकल लूप देख ले, वर्टिकल लूप में बड़ी confusion होती है, कई लोग कहते हैं कि current यहां से बाहरा आ रहा है, यह अंदर जा रहा है, कोई कहता है, यहां से अंदर जा रहा है, यहां से बाहरा है, दोरो तरफ से आपको उल्टा सीज़ा दीख सकता है, illusion है यह, पता ही लग रहा current कैसे जा रहा है, पता लग रहा है, अच्छी बात है, मेरे साब से current ऐसे आ रहा है, मुझे ऐसा लगते हैं कि current ऐसे, मैं इसको ब मुझे लए रहा हूं इसको अंदर ले रहा हूं क्यों डॉक्य है बना रख है क्या हूं ग क्रुंट कैसा रहा है तिस typical मैं इस घाग जाएगा नॉइम से बी इधर है दोनों इन्यों अगल कित्ना बन गया, 90 है तो बी का फॉर्मृ ला इसका भी ग्साथ सेम है सघ्चल पर सग trans сейчас सिर्कल कर ऐसके वजे से भी का फॉर्मृ चर्कल के सेंट्र पर इसकी वजे से भी का फॉर्मृ इधर रों भी 90 डिग्री है नेट B की value क्या होगी under root of BP square plus BQ square add कर देना option महा कर लेना और क्योंकि B is a vector quantity तो net B जो आएगा उसका कुछ angle बनेगा angle मालो theta tan theta क्या होगा BP by BQ BP BQ का magnitude तो same ही है तो 1 आएगा theta क्या आएगा 45 dp क्या यह point यहां तक clear है तो direction लगा नहीं आ रही है straight line में और curve line में direction कैसी बनेगी ठीक है एक question इसी के अंदर कुछ यहां पर given है circular loop का यह बला क्या है प्रफ climate a यहां वहां जीत तो यह ज सहाँ है झालो प्रफ में ठीए कर सके तो है कर का थूल में रहाँ टो आएगा इस देखो क्वेस्टिन है दोस सर्कुलर लूप अहां आमने सामने बढ़े हुई है वो एक्सियल है ठीक है आमने सामने पड़े हुई है और ये एक स्टेट लाइन है इसमें करण्ट वो आपको दे रहा है आए वन और एंपियर इसका रेडियस 30 cm है और इसमें वो पूछ रहे करण्ट की डिरेक्शन क्या होनी चाहिए और वैल्यू करण्ट की क्या होनी इसमें माल लें current यहां जा रहा है माल लें यह first loop है माल लो इसमें current ऐसी जा रहा है और मेरे को o point यहाँ पर given axis के उपर, तो अगर मैं यह पूछ हूँ कि o point पर इस current की वज़े से b की direction क्या होगी तो आप current के साथ 4 finger घुमाएंगे B कहां पर आएगा इस तरफ तो answer क्या होगा इस तरफ तो अगर first loop में current ऐसे घुम रहे तो B कहां होगा इस तरफ तो क्या मैं ये mark कर सकता हूँ first loop में current घुम रहे तो B1 कहां होगा right की तरफ मैं ये चाहता हूँ कि ओ point पर net B क्या आजाए 0 और 0 तब आएगा जब इदर current जो जाए वो इस point पर B कहां produce करे इस तरफ ताकि इदर और इदर का B आपस में क्या हो जाए cancel तब ही answer आएगा 0 तो अगर आप चाहते हो कि B2 इदर जाए B2 इदर जाए इदर जाए थाम इदर जाए तो current कैसे घूमेगा ऐसे तो इसमें current कैसे घूमने चाहिए बोर्ड के अंदर इसमें कैसे घूमना था बोर्ड के बाहर इसमें कैसे घूमना चाहिए बोर्ड के अंदर बोर्ड के अंदर होगा तभी तो B2 कहा आएगा इस तरफ, इसका मदब एक बात पकी है, कि इसमें अगर current बोर्ड के बाहर है, तो इसमें opposite direction में घूमना चाहिए, तो लिख दिया, इसमें current कैसे होना चाहिए in opposite direction to first loop, अब पता ही लग रहा न, ये बाहर आ रहा है कि अंदर जा रहा है, कुछ पता ही लग रहा, तो इसलिए आ बोर्ड के अंदर या बाहर, आप लिखो, L1 के अंदर जो current है, उसके opposite direction में current होना चाहिए, ताकि net भी 0 हो जाए, direction clear है, कैसे निकली, B का magnitude निकाल लेते हैं, equate करके answer आजाएगा, I2, माल लो इसमें current कितना आ रहा है, I2, तो ये capital R है, ये small r है, आप check कर लो, आपको axis का formula ल ring के axis का B का formula लगाया, mu0 by 4 pi, 2 pi, capital R square, into current, divided by R square, R square, raised to power 3 by 2, ये करवाय था, ये small r है, capital R है, तो B का formula लगा लिया, axis के ऊपर, ऐसी यहाँ पर लगा लिया, capital R है, ये small r है, B का formula लगा लिया, B2, B1, P2 के formula को equate कर लिया, denominator तो यहां से मेरी खाल से cancel भी हो जाएगा, solve करके, I2 answer, तो मैं थर्ट समझ में आ रहा है कि ये, क्या logic लगेगा इसमें, तो मैंने ये बताया, कि इसमें जो current है, first loop में ऐसे आ रहा है, तो इसका axis पर B इदर होगा, तो सामने वाली loop का current ऐसे होना चाहिए, ताकि B इदर है, direction clear है, क्योंकि मैं ये चाहता हूँ, क्योंकि question में कहा रहा है, net B O पर क्या आना चाहिए, 0, 0 आने के लिए इसकी वज़े से B इदर आना चाहिए, और इदर आने के लिए current ऐसे घूमना चाहिए, तो पहली coil में ऐसे घूमना चाहिए, ताकि B इदर आए, दूसरी coil में ऐसे घूमना चाहिए, ताकि B इदर आए, पहला rule, और B की value यह दोनों को निकाल के एक्वेट कर दिया, एक्सिस का फॉर्मॉला लगाया और दोनों को एक्वेट कर दिया, आंसर आ गया, clear है यहां तक, इस question का आंसर दें, यह लो, suppose आपके पास यह एक वायर है, यह वायर है, और यह वायर है, यह current आया, इधर आया, और यह इधर आगया, such that, यह यहां पर कोई current नहीं है, यह y-axis है, यह semicircle है, माल लो, यह z-axis है, माल लो, यह x-axis है, तो इसमें current ir है, यह center c है, आपको center c पे net b की value बताने है, क्या है, तो यह infinite wire है, infinite wire है, यह wire ऐसी नहीं है, actual में यह wire कहां पर बोड के बाहर आ रही है, यह aise आ रही है, जैसे यह जो axis है, इधर का axis y है, इधर का z है, तो इधर का x है, तो X-axis का मतलब ये wire बोर्ड के बाहर आ रही है, ऐसे, ऐसे आ रही है, तो आपको net भी मिखालना है क्या होगा? तीन हिसे बनाओ wire के, 1, 2 और 3 तो देखो कैसे बनेंगे तीन हिसे, तीन हिसे ऐसे बनेंगे, ये wire number 1 है, ये wire number 2 है, और ये wire number 3 है करें start, पहले wire number 1, wire number 1 की बज़े से B का formula mu naught by 4 pi, I divided by R क्योंकि wire straight यहाँ पे खतम है और exactly नीचे C point है, हमने किया अभी, एक एंगल 0 बनेगा और infinity की बज़े से एक एंगल 90 बनेगा, क्या ये पहला formula clear है, 0 और 90, क्या था जबनेंगे formula, ठीक है, B1 का magnitude तो clear है B2, B2 semi-circle है, semi-circle का formula mu naught by 4 pi, pi into I divided by R, क्या step clear है, semi-circle का formula clear है, यह भी clear है next है third wire, जो third wire है, वो कैसी है, यह wire है, ऐसी है, इसको में देखो, यह है, ऐसी है अब A point C exactly इस wire के कोने पर है, और 90 degree पर है, एंगल 90 बनेगा infinity की बज़े से, और एक एंगल क्या बनेगा, 0, तो एक एंगल 0 बनेगा, एक एंगल 90 बनेगा, क्योंकि wire यहां से start हो रही है, और C point exactly wire के कोने पर है, तो B3 B की value mu naught by 4 pi, I divided by R, sin of 0 plus sin of 90 है, क्या यह यह यहां तक clear है, तीनो formula clear है, B1, B2, B3 के, चेक कर लो, यहां पर कोई doubt, direction शुरू करते हैं, wire number 1 की direction बोलो क्या होगी B की, outside, okay, thumb current के साथ, current कहां पर है, यह रहा, thumb current के साथ, B कैसे है, outside, thumb current के साथ, straight wire है, B कैसे आएगा, outside, तो हमें लिक देता हूँ यहां पर, कि जो B की value है, इसमें कैसी है, outside, wire number 2, चार finger current के साथ, B कैसे है, outside, तो यहां पर भी कैसे है, outside, wire number 3, out की in, की left, left, किते लोगा out in, एक shortcut बताया था, अगर आपकी wire board के ऊपर है, तो magnetic field out in आएगा, लेकिन अगर आपकी wire out in है, तो magnetic field तो board के ऊपर ही आएगा, out in है नहीं नहीं सकता, आपकी wire ही बाहर आ रही है, तो आपकी wire तो आ रही है, बाहर, B कैसे बाहर होगा, B बाहर होई नहीं सकता, तो फिर क्या करेंगे, यह मैंने लिया thumb, देखो current कैसे आ रहे है, आपकी तरफ यह देखो इधर, इधर सामन यह wire आपकी तरफ आ रही है, यह मैंने क्या लिया, यह रहा thumb, इस point पर कैसे आएगा भी नहीं तरफ आएगा, left, तो समझ में आ रहा है यहां तर, यह point clear है, thumb इधर, तो ऊपर point है, तो कहां पर आएगा, left, अब यह बड़ी ज़ीब सी बात हो गई, मैंने solve कैसे करूंगा, out, in, left, नहीं कर पाऊंगा, इसलिए question में जान बूच के, आपको नहीं, axis mentioned है, तो आपका जो पहला answer था, वो out था, out में कौन सा axis आ रहा है, x, तो पीछे क्या लिखेंगे, i cap, i cap, out मतलब यहां पर कौन सा axis है, आपकी तरफ x axis, i cap, इसकी वज़े से भी out था, तो पीछे क्या लगेगा, i cap, और left का मतलब, जान बूच के, y axis यहां given है, right, तो पीछे कौन सा axis है, minus, j cap, अब इन तिनों को add कर देना, आपको objective option में, i, j, minus j में, i और minus j में option given होगा, common, common, निकाल के objective question बाग कर लेना, तो idea समझ में आ रहा है, अब ये न, आपको कहोगे, मुझे कैसे पता लगेगा out in लिखने है, या i, j लिखने है, objective का option दिखा देगा, objective के option में, अगर i, j given है, फिर आपको out और in लिखना, फिर आपको i, j, k में लिखना है, अगर objective के अंदर dot cross है, इसका मतलब out और in में answer है, ये depend करेगा question कूशने वाले पे, वो क्या जिना चाहता है, तो idea clear है अगरा तक, को doubt इसके,